चलती ट्रेन से गिरने के कारण व्यक्ति के दोनों पैर कटे गंबिर हालत जिला अस्पताल में भरती आमला रेल्वेस्टेशन की घटना मामला आमला जियारपी रेल्वेस्टेशन का है जहाँ पर दो नंबर प्लेट फार्म पर आज सुबह साथ पांच बजे के लगवाग चलती ट्रेन से व्यक्ति गिर गया जिसके कारण उसके दोनों पैर कट गया है गंबीर हालत में उसे सामुदाई के अस्पताल आमला में भरती कराया था लेकिन इस्थिति गंबीर होने पर साथ वज़े के लगवाग उसे जिला स्पताल रेफर किया गया है जियारपी से मिली जानकारी के अनुसार तेलंगाना एक्सप्रेस से आज सुबह साड़े पाज बज़े दो नंबर प्लेटफरम पर व्यक्ति गिर गया जिसकी वज़े से उसका पैर कट गया बताय जा रहा है हज्वत निजा मुद्दिन सेहदराबाद जारी थी और उसी एक सप्रेस से गिरने के कारण पैर कट गया फिलाल जिला स्पताल में गंबीर हालत में व्रती का इलाज जारी है गहल व्रती कोन इसकी जानकरी है फिलाल जूटाई जा रही है जिसको उप्चार है तो अस्पताल आमला में भर्ति कराया फिर वहां से रेफर होने के बाद जिला अस्पताल बेतन में लाकर बर्ति कराया के इलाज चल रही है कि अग्यात करीबन साव पांच यह साड़े पांच की तरिपका बात है अब भी कोई जनकारी नहीं इसके बारे में अग्यात है ट्रेन तिलंगना एक्स्प्रेस करीबन साड़े पांच बजएगे